जय हिंद NIT national institute of Kurukshetra, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान कुरुक्षेत्र। तो फ्रेंड्स यहाँ पर एक रिक्रूटमेंट निकल कर आ रहा है भाई आईटीआई डिप्लोमा कैंडिडेट के लिए, जो यहाँ पर परमानेंट जॉब आपकी यहाँ पर रहने वाली है, ठीक है। अब ये जो रिक्रूटमेंट है मैंने पहले ही क्लियर कर दिया भाई NIT national institute of technology Kurukshetra की तरफ से निकल कर आ रहा है। अब यहाँ पर जो पोस्ट है वो यहाँ पर टेक्निकल असिस्टेंट और टेक्नीशियन की पोस्ट निकल कर आई है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, आपके सारे डाउट्स यहाँ पर मैं क्लियर कर दूंगा, ठीक है। अब यहाँ पर जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो भाई, यहाँ पर मैं एनआईटी के ऑफिशियल वेबसाइट पर हूँ। अब यहाँ पर उसमें पीडीएफ पर आपको लेकर जाऊँगा जो नोट-, नोटिफिकेशन डिपार्टमेंट की तरफ से आउट किया गया है। अब यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हो भाई, requirement of non teaching post, तो इस एडवर्टाइजमेंट नंबर पे मैं आपको लेकर जाऊंगा। Then यहाँ पर सारी चीज़ें आपकी यहाँ पर क्लियर हो जाएंगी कि भाई यहाँ पर क्या-क्या जो है कैंडिडेट के लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन रखा गया है। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो भाई, ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। अब यहाँ पर जो पोस्ट निकल कर आ रही है भाई, junior engineer civil, junior engineer electrical की है यहाँ पर, ठीक है। इनका सबका पे स्केल बताया गया है, नंबर ऑफ पोस्ट को भी मेंशन किया गया है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर सीनियर स्टेनोग्राफर, स्टेनोग्राफर, ठीक है, यहाँ पर, अ, senior assistant, junior assistant, technical assistant, senior technician और टेक्नीशियन की पोस्ट है, जैसा कि आप देख रहे हो भाई यहाँ पर, है ना। अब टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो 57 टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है, जिसको अलग-अलग कैटेगरी में यहाँ पर डिवाइड किया गया है, ठीक है। जो आपकी कैटेगरी के अकॉर्डिंग, आपकी पोस्ट के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। अब यहाँ पर थोड़ा सा मैं अगर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन को लेकर जाऊँ तो भाई जूनियर इंजीनियर में आपका बीटेक होना चाहिए, बी बीटेक सिविल से, ठीक है, या फिर आपका डिप्लोमा होना चाहिए यहाँ पर, तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर एक साल का आपका प्रोबेशन पीरियड होगा, then उसके बाद आपको परमानेंट कर दिया जाएगा। 30 साल यहाँ पर एज लिमिट रखी गई है, है ना। उसके बाद यहाँ पर जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल में आपका बी बीटेक होना चाहिए या फिर डिप्लोमा होना चाहिए। यहाँ पर लेवल 6 का आपको पे स्केल सैलरी दिया जाएगा, ठीक है। 30 साल एज लिमिट रखी गई है और यहाँ पर एक साल के बाद आपको यहाँ पर परमानेंट कर दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर स्टूडेंट एक्टिविटी स्पोर्ट्स असिस्टेंट की है, यहाँ पर आपका बैचलर डिग्री होना चाहिए physical education from recognise institute से, या फिर आपका यहाँ पर लिखाया गया है भाई drama, music, films, painting, photographer, journalism, events management का कोर्स होना चाहिए, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर जो है आपका 30 साल एज लिमिट रखा गया है, एक साल का यहाँ पर भी आपका प्रोबेशन पीरियड होगा, लेवल 6 की आपको सैलरी दी जाएगी। लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन असिस्टेंट में आपका बैचलर डिग्री होना चाहिए साइंस, आर्ट, कॉमर्स से, ठीक है, और या फिर और या यहाँ पर लिखा गया है बैचलर डिग्री इनका लाइब्रेरी में आपका होना चाहिए, ठीक है, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस में। उसके बाद यहाँ पर आपका 30 साल एज लिमिट रखा गया है भाई, डिजायरेबल में जो दिखाया गया है वो यहाँ पर मैंडेटरी नहीं है, आप इस अगर ये ना भी है आपके पास पी जी डी सी वगैरह तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। 30 साल एज लिमिट रखी गई है। सीनियर स्टेनोग्राफर आपकी एक पोस्ट है जहाँ पर आपको एसेंशियल क्वालिफिकेशन भाई आपकी 12th होना चाहिए और आपके पास यहाँ पर 100 डब्ल्यू पी एम मतलब 100 वर्ड्स पर मिनट की यहाँ पर आपकी टाइपिंग होना चाहिए, मिनिमम स्पीड, है ना, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। 33 ईयर यहाँ पर एज लिमिट रखी गई है, बाकी जो चीज़ें हैं वो डिजायरेबल में एक साल का यहाँ पर भी आपका जो है प्रोबेशन पीरियड रखा जाएगा।
स्टेनोग्राफर में भी आपका यहाँ पर लेवल फोर का सैलरी रहेगा, इसमें आपकी ट्वेल्थ मांगी गई है और अस्सी वर्ड्स पर मिनट आपकी टाइपिंग स्पीड होना चाहिए। यहाँ पर जो है आपकी सत्ताईस साल मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई है, ठीक है, एक साल का आपका प्रोबेशन पीरियड होगा, ठीक है। यहाँ पर सीनियर असिस्टेंट की यहाँ पर टोटल नंबर पोस्ट सिक्स है, जिसमें आपका ट्वेल्थ होना चाहिए और पैंतीस वर्ड पर मिनट आपकी यहाँ पर थर्टी फाइव वर्ड पर मिनट आपकी यहाँ पर टाइपिंग होनी चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर proficiency in computer word processing का भी आपको यहाँ पर स्प्रेड शीट का नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। बाकी यहाँ पर थर्टी थ्री ईयर आपकी एज लिमिट रखी गई है, एक साल का यहाँ पर भी आपका प्रोबेशन पीरियड होगा, ठीक है। उसके बाद जूनियर असिस्टेंट की यहाँ पर टोटल नंबर पोस्ट थ्री है, जिसमें ओबीसी की टू है, ईडब्ल्यूएस की वन है। यहाँ पर आपका ट्वेल्थ होना चाहिए और थर्टी फाइव वर्ड्स पर मिनट आपकी यहाँ पर टाइपिंग सेम और कंप्यूटर प्रोसेसिंग स्प्रेडशीट का नॉलेज आपको होना चाहिए। ट्वेंटी सेवन ईयर यहाँ पर एज लिमिट आपकी रखी गई है। उसके बाद टेक्निकल असिस्टेंट यहाँ पर एक डिप्लोमा कैंडिडेट को अप्लाई कर सकता है, ठीक है। यहाँ पर आपका बी बी टेक होना चाहिए या फिर यहाँ पर आपका जो है डिप्लोमा है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर पर्टिकुलर जो ट्रेड जैसे सिविल इंजीनियरिंग में है आपका अगर डिप्लोमा है, तो उसके बाद इलेक्ट्रिकल में यदि है तो यहाँ पर एससी की वन पोस्ट है, इलेक्ट्रिकल में सिविल की भी यहाँ पर वन पोस्ट है। सेंट्रल वर्कशॉप मैकेनिकल इंजीनियरिंग यहाँ पर एक पोस्ट है। उसके बाद केमिस्ट्री की एक पोस्ट है, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेटिव कंप्यूटर एप्लीकेशन की यहाँ पर ईडब्ल्यूएस की एक ही पोस्ट है। तो यहाँ पर आपका डिप्लोमा है तो आप पर्टिकुलर जो ट्रेड यहाँ पर मेंशन की गई है उसमें अप्लाई कर सकते हो, ठीक है, आपकी कैटेगरी के अकॉर्डिंग। बाकी यहाँ पर फॉर बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन के लिए यहाँ पर आपका बी बी टेक या एम सी ए होना चाहिए, ठीक है, आपकी जो पर्टिकुलर ट्रेड है उसमें, या फिर आप, आपका डिप्लोमा होना चाहिए, ठीक है, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेटिव कंप्यूटर एप्लीकेशन में, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। बाकी यहाँ साइंस केमिस्ट्री में भी आपका बैचलर डिग्री होना चाहिए केमिस्ट्री में विद साइंस के साथ, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। थर्टी थर्टी ईयर यहाँ पर तीस साल एज लिमिट रखी गई है। सीनियर टेक्नीशियन में टोटल नंबर पोस्ट चौदह है, यहाँ पर आपका ट्वेल्थ फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ होना चाहिए साइंस सब्जेक्ट में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आईटीआई कोर्स आपके पास एक साल का होना चाहिए, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। या फिर आपके पास टेंथ में सिक्सटी परसेंट मार्क्स हो, दो साल का आईटीआई है तो भी अप्लाई कर सकते हो, या फिर आपके पास डिप्लोमा है तीन साल का यहाँ पर तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर जो पोस्ट को मेंशन किया गया है सिविल की यहाँ पर एससी की वन पोस्ट है, यूआर की वन पोस्ट है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की यहाँ पर वन पोस्ट है, मैकेनिकल की यहाँ पर वन पोस्ट है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन की वन पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस की वन है। तो यहाँ पर पूरी जो है यहाँ पर कैटेगरी के अकॉर्डिंग मेंशन किया गया है भाई, आप देख लीजिएगा आपकी ट्रेड कौन सी। बाकी देखो मैकेनिकल में तो लगभग सारी ट्रेडें आ जाती हैं, ठीक है, जैसे जो मशीनिस्ट हुआ, ठीक है, उसके बाद यहाँ पर फिटर हुआ, तो ये सारी मैकेनिकल के अंतर्गत आती हैं, तो यहाँ पर एक आईटीआई कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकता है, ठीक है। बाकी यहाँ पर अप्रोप्रिएट ट्रेड बताया है, तो मतलब ऑलमोस्ट यहाँ पर बहुत सी ट्रेडों को मौका दिया गया है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर thirty three year age limit रखी गई है, लेवल फोर की आपकी यहाँ पर सैलरी रहेगी। टेक्नीशियन में भी आपकी टोटल ट्वेंटी वन पोस्ट हैं, इसमें आपका ट्वेल्थ पास होना चाहिए फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ और आईटीआई एक साल का होना चाहिए। सेम यहाँ पर भी आपके टेंथ में सिक्सटी परसेंट या फिर आपके पास दो साल का आईटीआई होना चाहिए और या फिर डिप्लोमा होना चाहिए तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। बाकी यहाँ पर सत्ताईस साल एज लिमिट रखी गई है, यहाँ पर भी ट्रेड को मेंशन किया गया है। भाई ये सारी ट्रेडें हैं, आप देख सकते हो स्क्रीन पर। जैसे सिविल की एससी की वन है, यूआर की वन है, इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिकल की यहाँ पर एससी की वन है, ओबीसी की वन है, मैकेनिकल की यहाँ पर ओबीसी की वन है, यूआर की दो है, ठीक है। उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक्स की यहाँ पर जो है सारा पर्टिकुलर भाई एक एक करके यहाँ पर आपको बताया गया है। आप जिस ट्रेड से भी अप्लाई करोगे उसकी पोस्ट के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर फॉर्म को फिल कर सकते हो, ठीक है। बाकी उसके बाद आपको यहाँ पर ऑनलाइन अप्लाई करना है, ठीक है। उसकी आपको जो फ़ीस है वो यहाँ पर यूआर जो कैंडिडेट हैं, ओबीसी कैंडिडेट हैं और ईडब्ल्यूएस वाले, उनकी 500 लगने वाली है। बाकी एसटी एससी और पीडब्ल्यूडी वुमेन कैंडिडेट की यहाँ पर कोई भी फ़ीस नहीं लगने वाली है, ठीक है। ऑनलाइन अप्लाई करना है, लेकिन यहाँ पर कुछ टर्म्स और कंडीशन है मैं आपको बता देता हूँ। इसकी हार्ड कॉपी आपको डिपार्टमेंट को भी भेजना पड़ेगा जब आप फॉर्म अप्लाई कर दोगे, ठीक है। तो इसकी हार्ड कॉपी आपको डिपार्टमेंट को भेजना पड़ेगा। लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, वहाँ पर से जाकर आप डायरेक्टली ऑनलाइन को अप्लाई यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। बाकी देखो यहाँ पर एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा इस पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रूल्स के अकॉर्डिंग एस टी एस सी को फाइव ईयर का, ओबीसी को थ्री ईयर का, पीडब्ल्यूडी को यहाँ पर टेन ईयर का, ठीक है। तो ये सारा यहाँ पर एज रिलैक्सेशन इसमें जो है आपको दिया जाएगा, ठीक है। बाकी आपका रिटन टेस्ट होगा, स्किल टेस्ट होगा, वो आपको मेल के थ्रू या ऑफिशियल वेबसाइट पर बता दिया जाएगा। तो चैनल के साथ भाई डेफिनेटली बने रहिएगा ताकि कोई भी अपडेट आता है इसके एडमिट कार्ड को लेकर तो उसकी इन्फॉर्मेशन जो है आपको मेरे द्वारा मिल जाए। अब यहाँ पर जो है आपको अप्लाई करने की जो डेट है वो 13 जनवरी 2023 से 28 फरवरी 2023 तक काफ़ी अच्छा टाइम दिया गया है अप्लाई अप्लाई करने के लिए। तो इस डेट के भीतर आप यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। बाकी आपको हार्ड कॉपी जो है भेजनी है, ये पर्टिकुलर जो यहाँ पर दिखाया गया है भाई, यहाँ पर ये देख सकते हो आप। ये जो आपको हार्ड कॉपी है इसको national institute of technology Kurukshetra one three six one one nine Haryana, इसमें बाय पोस्ट आपको यहाँ पर भेजनी होगी, ठीक है। बाकी सारे आपके जो आपका प्रिंट निकलेगा उसको सेल्फ अटेस्टेड करके आपको, मतलब प्रिंट को नहीं, प्रिंट के साथ जो आप डॉक्यूमेंट्स लगाओगे उसको आपको सेल्फ अटेस्टेड करके सारे डॉक्यूमेंट्स आपके जो जेरोक्स वगैरह है एक्सपीरियंस के या जो भी जितने भी आपके जो educational qualification, Aadhaar card, PAN card, इनके सबको सेल्फ अटेस्टेड करके प्रिंट के साथ लगाकर आपको वो प्रिंट को बाय पोस्ट यहाँ पर डिपार्टमेंट को भेजना है, ठीक है। अब किस डेट से पहले पहले भेजना है, यहाँ पर सात मार्च 2023 से पहले पहले आपको फॉर्म यहाँ पर भेज देना है। कितने, सात मार्च 2023 से पहले पहले, ठीक है। इसके बाद अगर आप भेजोगे तो भाई ये अनएक्सेप्ट कर दिया जाएगा, ये फिर एक्सेप्ट नहीं होगा, है ना, रिजेक्ट हो जाएगा। उसके बाद भाई ये सारा कुछ बताया गया है, मार्कशीट वगैरह जो भी आप देखो सारे डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर भेजने होंगे। सबकी जेरोक्स भेजना है, ना कि आप ओरिजिनल भेज दो, ठीक है। जेरोक्स भेजना है सेल्फ अटेस्टेड करके आपको यहाँ पर सारे अपने डॉक्यूमेंट्स जो है भेजने होंगे प्रिंट के साथ लगाकर। और इसकी जो लास्ट डेट है मैं फिर से बोल दे रहा हूँ, और यहाँ पर ऑनलाइन अप्लाई करने की अट्ठाईस फरवरी 2023 तक जो है इसकी लास्ट डेट है। बाकी इन यहाँ पर relating the submission on ऑनलाइन एप्लीकेशन में भी सेंड टू, यहाँ पर आप मे, उनको मेल भी कर सकते हो, उसका पीडीएफ बना के आप मेल भी कर दीजिएगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा। ये बताया गया है recruitment at the rate N I T K K R, ठीक है, ए सी इन डॉट इन, तो इस पर आप मेल भी कर दीजिएगा उन डॉक्यूमेंट्स की पीडीएफ को बनाकर, ठीक है, तो अच्छा रहेगा। बाकी ये ही थी भाई रिक्रूटमेंट, ये सारा आपके इन्फॉर्मेशन जो है यहाँ पर मैंने क्लियर कर दी है, ठीक है। परमानेंट नौकरी है भाई, जो भी यहाँ पर एलिजिबल है भाई डेफिनेटली यहाँ पर अप्लाई करिएगा, बहुत अच्छी वैकेंसी है। बाकी चैनल के साथ बने रहना ताकि इसको लेकर कोई भी अपडेट आता है आगे चलकर तो उसकी इन्फॉर्मेशन भाई डेफिनेटली आपको यहीं पर देखने मिलेगी। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ।